हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल में। तो आज हम कंपेयर करेंगे Qualcomm Snapdragon 732G versus Qualcomm Snapdragon 750G को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं लॉन्चिंग डेट की। लॉन्चिंग डेट के हिसाब से अगर बात की जाए तो Snapdragon 732G अगस्त थर्टी फर्स्ट को लॉन्च हुआ था 2020 को, और वहीं पे Snapdragon 750G की अगर बात की जाए तो ये सितंबर 22 को लॉन्च हुआ है 2020 को। तो जहाँ तक लॉन्चिंग डेट के हिसाब से अगर बात की जाए तो Snapdragon 750G ये एक थोड़ा आप न्यू चिपसेट कह सकते हो। बात की जाए सीपीयू की तो Snapdragon 732G ये एक ऑक्टा कोर चिपसेट है और इसमें आपको क्रियो आर्किटेक्चर आता है। क्रियो की अगर बात की जाए तो इसे आप कॉर्टेक्स से बोल सकते हो, पर क्वालकॉम इसमें थोड़े चेंजेस करता है जिसकी वजह से थोड़ा बेटर परफॉर्म करने लगता है। बात की जाए Snapdragon 732G की तो इसमें आपको क्रियो का 470 आर्किटेक्चर आता है। इसमें आपको दो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स वाले टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक थे और वहीं पे छः कोर कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव वाले वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक थे। कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स की अगर बात की जाए तो ये परफॉर्मेंस कोर माने जाते हैं और वहीं पे कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव की अगर बात की जाए तो ये बैटरी एफिशिएंट कोर्स माने जाते हैं। वही भी बात की जाए Snapdragon 750G की तो इसमें आपको ऑक्टा कोर चिपसेट आता है और ये भी क्रियो आर्किटेक्चर पे बेस है और इसमें आपको क्रियो 570 आता है। बात की जाए इसके कोर्स की तो इसमें आपको दो कोर्स कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सेवन वाले टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक थे और वहीं पे छः कोर्स कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव वाले वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक थी। तो जहाँ तक बात की जाए सीपीयू की तो यहाँ पे आप Snapdragon 750G के साथ जा सकते हो क्योंकि इसमें आपको कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सेवन यूज़ किया गया है जो कि एक मोर पावरफुल। बात की जाए कैमरा सपोर्ट की तो इन दोनों ही चिपसेट्स में आपको अप टू 192 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है और वहीं पे Snapdragon 732G में आपको अप टू 22 मेगापिक्सल का ड्यूअल कैमरा सपोर्ट आता है और वहीं पे Snapdragon 750G की अगर बात की जाए तो इसमें आपको अप टू 32 प्लस 16 मेगापिक्सल का ड्यूअल कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है। तो जहाँ तक कैमरा सपोर्ट की अगर बात की जाए तो Snapdragon 750G में आपको थोड़ा बेटर ड्यूअल कैमरा सपोर्ट आता है। आगे बात की जाए इमेज सिग्नल प्रोसेसर की तो Snapdragon 732G में आपको स्पेक्ट्रा 350 का इमेज सिग्नल प्रोसेसर आता है और वहीं पे Snapdragon 750G में आपको अपग्रेडेड स्पेक्ट्रा 355L का इमेज सिग्नल प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो जहाँ तक इमेज सिग्नल प्रोसेसर की अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी आप 750G के साथ जा सकते हो। बात की जाए वीडियो रिकॉर्डिंग की तो ये दोनों चिपसेट 4K वीडियो कैपेबल है एट 30 फ्रेम्स पर सेकेंड। आगे बात की जाए ग्राफिक्स की मतलब GPU की तो Snapdragon 732G में आपको Adreno 618 GPU देखने को मिलता है जो कि 15% फास्टर है 730G के मुकाबले। वैसे बात की जाए Snapdragon 750G की तो इसमें आपको Adreno 619 GPU देखने को मिलता है। तो ज़्यादा बात की जाए ओवरऑल GPU की तो यहाँ पे आपको Snapdragon 750G में आपको बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाएगा। आगे बात की जाए डिस्प्ले रिजोल्यूशन सपोर्ट की तो Snapdragon 732G में आपको up to quad H D plus का डिस्प्ले रिजोल्यूशन सपोर्ट आता है जो कि 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है। बात की जाए Snapdragon 750G की तो इसमें आपको up to full H D plus का रिजोल्यूशन सपोर्ट देखने को मिलता है जो कि एट 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आता है। तो जहाँ तक बात की जाए डिस्प्ले रिजोल्यूशन सपोर्ट की तो यहाँ पे आपको Snapdragon 732G आगे देखने को मिलता है।
बात की जाए आगे रैम सपोर्ट की तो Snapdragon 732G में आपको up to L P D D R four S का रैम सपोर्ट देखने को मिलता है at one eight six six megahertz और वहीं पे ये चिपसेट एट जी बी तक का रैम सपोर्ट आती है। वही पे बात की जाए Snapdragon 750G की तो इसमें आपको L P D D R four S का रैम सपोर्ट देखने को मिलता है at two one three three megahertz, जो कि ज़्यादा है Snapdragon 732G से। और इसमें आपको ट्वेल्व जी बी का रैम सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। तो जहाँ तक रैम सपोर्ट की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप Snapdragon 750G के साथ जा सकते हो, क्योंकि इसमें आपको स्पीड भी ज़्यादा देखने को मिलता है। आगे बात की जाए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तो Snapdragon 732G में आपको फोर्थ जनरेशन का Qualcomm का एआई इंजन देखने को मिलता है और इसमें आपको हेक्सागॉन 688 प्रोसेसर भी देखने को मिल जाएगा। वही भी बात की जाए Snapdragon 750G की तो इसमें आपको Qualcomm का लेटेस्ट फिफ्थ जनरेशन वाला Qualcomm का एआई इंजन आता है और इसमें आपको हेक्सागॉन 694 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। तो यहाँ तक बात की जाए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तो यहाँ पे आपको Snapdragon 750G में आपको बेटर देखने को मिलता है। बात की जाए प्रोसेस टेक्नोलॉजी की तो ये दोनों चिपसेट 8 नैनोमीटर प्रोसेस टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं, जो कि एक बैटरी एफिशिएंट टेक्नोलॉजी है। आगे बात की जाए मॉडेम की तो Snapdragon 732G में आपको Qualcomm का Snapdragon X fifteen L T modem देखने को मिलता है, जो कि एक फोर जी मॉडेम है और इसमें आपको डाउनलोड स्पीड 800 हंड्रेड एमबीपीएस का देखने को मिलता है और वहीं पे अपलोड स्पीड 150 एमबीपीएस का देखने को मिल जाएगा। बात की जाए Snapdragon 750G की, जो कि एक फाइव जी चिपसेट है, तो इसमें आपको Qualcomm का Snapdragon X fifty two five G modem आता है, जिसमें आपको डाउनलोड स्पीड 3.7 जी बी पर सेकंड का आता है और वहीं पे अपलोड स्पीड 1.6 जी बी पर सेकंड का देखने को मिल जाएगा। तो ज़्यादा बात की जाए मॉडेम की तो यहाँ पे आप Snapdragon 750G के साथ जा सकते हो, क्योंकि इसमें आपको फाइव जी मॉडेम देखने को मिलता है। बात की जाए ब्लूटूथ वर्जन की तो इन दोनों ही चिपसेट में आपको ब्लूटूथ का वर्जन 5.1 देखने को मिलता है, जो कि एक लेटेस्ट आप कह सकते हो। बात की जाए चार्जिंग टेक्नोलॉजी की तो इन दोनों ही चिपसेट में आपको क्विक चार्ज फोर प्लस का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। तो फाइनली बात की जाए कंक्लूजन की तो यहाँ पे आप Snapdragon 750G के साथ जा सकते हो, क्योंकि इसमें आपको CPU, GPU और AI परफॉर्मेंस भी आगे देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है और ये रेगुलर यूजेस में भी आपको बेटर परफॉर्मेंस दे पाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसको Like और Share जरूर कीजिए और चैनल को भी Subscribe कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।